ਦੁੱਖਾਂ दी रोटी सूलां दा सालन।
हर न्यू बिगिनर सिंगर पांच ऐसी मिस्टेक्स करता है जिसकी वजह से उसकी वोकल्स की क्वालिटी अच्छी नहीं होती, जिसकी वजह से अगर वो वोकल्स रिकॉर्ड करता है तो उसकी वोकल्स उस तरीके से रिकॉर्ड नहीं हो पाते। वो पांच ऐसी मिस्टेक्स आप कौन सी करते हो और किस तरीके से आप उसको फिक्स कर सकते हो, आज की इस वीडियो में मैं आपको एग्जैक्टली यही बताने लगा हूं। लेकिन इससे पहले कि हम इस वीडियो को आगे बढ़ाएं, आप जल्दी से जाएं इस वीडियो को लाइक करें, इस चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक करें और फिर हम इस वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। ये जो पांच चीजें आज मैं आपको बताऊंगा, ये मैं आपको पर्सनल एक्सपीरियंस से भी बताऊंगा कि किस तरीके से मुझे पर्सनल यही सेम प्रॉब्लम्स आई हैं और किस तरीके से मुझे काफी टाइम लगा इन चीजों को ठीक करने के लिए, क्योंकि मुझे कोई बताने वाला नहीं था। जिसमें से सबसे पहली आ जाती है आपकी ब्रीथिंग प्रॉब्लम। काफी सिंगर जो हैं वो प्रॉपर ब्रीथिंग टेक्निक्स नहीं यूज करते, जिनकी वजह से उनकी ब्रीथिंग टेक्निक काफी पोर हो जाती है, काफी बैड हो जाती है और उस वजह से वो अपने वोकल्स की जो है वो उस पोटेंशियल तक नहीं पहुंचा सकते उसको जिस तरीके से वो कर सकते थे। इसके लिए प्रैक्टिस चाहिए होगी और इसके लिए आपको अपनी मिस्टेक्स को ढूंढना होगा कि आपकी ब्रीथिंग मिस्टेक्स कौन सी है और उसको आप किस तरीके से ठीक कर सकते हो। आप अपने वोकल्स शुरू करते हो, शुरू करने से पहले जो आप सांस लेते हो, ठीक है, जो ब्रेथ आप लेते हो वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है, क्योंकि हर जुमले से पहले आप एक सांस लेते हो गहरी, ठीक है। अगर वो आप प्रॉपर तरीके से नहीं ले रहे, अगर आपकी प्रैक्टिस सही से नहीं हुई तो आप जब जब अपना जुमला आपने पूरा नहीं किया होगा, आप अपने भी वोकल्स पहला जो सेंटेंस है वो पूरा नहीं किया होगा इससे पहले कि आपकी सांस खत्म हो जाएगी, फिर आपको आधे में जो है या फिर आखिर में फुल जोर लगाना पड़ेगा उस सेंटेंस को पूरा करने के लिए, या आपको बीच में दोबारा से सांस लेनी होगी कि आप उस फ्रेज को पूरा करो। और ऑलरेडी यहाँ पर ही आपकी जो वोकल्स की क्वालिटी है वो ऑलरेडी डाउन आ जाती है। तो ये सबसे पहली मिस्टेक है और इसको ठीक करने के लिए आप काफ़ी सारे प्रैक्टिसेस कर सकते हो, जिसमें से एक आप ऐसा कर सकते हो कि ये प्रैक्टिस मैं खुद भी काफ़ी करता हूँ कि आप जो है पहले सांस लो, ठीक है, चार तक गिनना होगा आपको तीन चीज़ों में। सबसे पहले आप सांस लोगे, जब आपने सांस ले ली फिर आप चार तक गिनोगे, फिर उसके बाद आप सांस वापस एक्सहेल करोगे और फिर से चार तक गिनोगे, और यही प्रैक्टिस बार बार करते रहोगे। इससे आपकी ब्रीथिंग और आपकी टाइमिंग काफ़ी बेहतर हो जाएगी। सबसे पहली मिस्टेक को ठीक करने के लिए आपको अपनी पोर ब्रीथिंग टेक्निक्स को ठीक करना होगा और आपको अपनी सांसों को प्रैक्टिस करना होगा कि किस तरीके से वो आपके कंट्रोल में हो। दूसरी मिस्टेक की तरफ आते हैं जो कि है लैक ऑफ वार्म अप, ठीक है। जब आप अपने वोकल्स या रिकॉर्ड करना शुरू करते हो या आप जनरली अगर आप अपना वोकल्स singing शुरू करते हो और आपने सही से वार्म अप नहीं किया और आप एकदम से फुल पावर के साथ आप जब वोकल स्टार्ट करोगे तो आप अपने जो है वॉइस को डैमेज कर सकते हो, तो आपकी वो क्वालिटी नहीं होगी जब आप गा रहे होगे, ठीक है। कभी कभी आपने ट्राई किया होगा कि किसी दिन आपकी आवाज़ बिल्कुल आपके गले से निकल ही नहीं रही, या आपने जैसी singing शुरू की आपको एक अजीब सी फीलिंग हो रही है कि आप उस तरीके से नहीं कर पा रहे क्योंकि आप न बगैर प्रैक्टिस के शुरू किए। हर बार जब आप singing शुरू करते हो उससे पहले आपकी एक वार्म अप रूटीन होनी चाहिए, ठीक है। हर एक की डिफरेंट रूटीन होती है और वार्म अप रूटीन के लिए जैसे कि आप मैंने आपको भी ब्रीथिंग प्रैक्टिस का कहा, वो भी आपकी एक रूटीन हो सकती है, ठीक है, वार्म अप के लिए। फिर उसके हिसाब से मुख्तलिफ आपकी जो है स्टार्ट करने से पहले किस तरीके से आप अपने गले को वार्म अप करते हो, क्योंकि आपका गला जो है उसमें भी मसल्स हैं, ठीक है, और उन मसल्स को जैसे आप कोई फुटबॉल शुरू करते हो या आपने जो है भागना है, ठीक है, तो उससे पहले आप थोड़ा सा वार्म अप करोगे, अपने मसल्स को वार्म अप करोगे। एकदम से भागोगे तो आपके जो है आपके मसल्स में प्रॉब्लम आ सकती है, आप डैमेज कर सकते हो। इसी तरह एग्जैक्टली आप अपने गले के मसल्स को वार्म अप करो और उससे आपकी वोकल्स पे काफ़ी इफेक्ट आएगा, आपके वोकल्स काफ़ी अच्छे हो जाएंगे। वोकल्स के वार्म अप के लिए काफ़ी सारी एक्सरसाइजेज हैं जो आप ट्राई कर सकते हो। वो एक्सरसाइजेज काफ़ी आपको फ़नी भी लगेंगी क्योंकि उसमें मुख्तलिफ़ किस्म की आवाज़ें निकालना हो, लेकिन वो उसमें से आप वो चूज़ करो जो आपकी गले की हेल्प करती है, ठीक है। और ये आपको प्रैक्टिस से आएगा, आप बार बार करोगे तो आपको खुद समझ आ जाएगी कि कौन सी प्रैक्टिस आपके गले को हेल्प देती है और कौन सी प्रैक्टिस आपके जो है वोकल्स को बेहतर करती है। दोस्तों अगली टिप बताने से पहले मेरे आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आती हैं तो आप जल्दी से जाके इसको अभी लाइक कर दो। तीसरी जो चीज़ जिसने मुझे भी बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम दी है मेरे वोकल्स गाने में है, वो है पोस्चर, ठीक है। पोस्चर मतलब आप किस तरीके से किस आ, एंगल में या किस तरीके से खड़े होकर या बैठ के आप अपने वोकल्स गा रहे हो, ठीक है। जब आपने वार्म अप कर लिया, आपने सारा कुछ कर लिया, आप वोकल्स रिकॉर्ड करने के लिए बैठते हो या खड़े होते हो, डिपेंड करता है किस पोस्चर में आप हो, उस हिसाब से आपके वोकल्स होंगे, ठीक है। singing के कुछ पोस्चर्स बहुत ज़्यादा अच्छे होते हैं। अगर अभी आपके गले खुले होंगे, ठीक है, जैसे जब मैं ऊपर देखता हूँ अक्सर सिंगर्स को आप देखोगे तो वो जो है अपने गले को थोड़ा खोल के करते हैं, ठीक है, माइक को थोड़ा ऊपर रखते हैं जब रिकॉर्डिंग के वक्त, क्योंकि वो जितना गला खुला होता है, जितना आपका जो है आ, आपको एरिया मिलता है, उतना ज़्यादा आपके लिए ईजी होता है वोकल्स को रिकॉर्ड करना या वोकल्स गाना। जब मैं बचपन में गाता था शुरू शुरू में, ठीक है, तो मेरा पोस्चर जब ऐसे होता था, ठीक है, मुझे समझ नहीं आती थी क्योंकि मेरे लिए तो यूं गाना या फिर यूं गाना सेम होता था। तो जब मैं ऐसे अक्सर स्कूल में मैं जो है नात पढ़ता था, ठीक है, माइक मेरे सामने होता था और मैं ऐसे नीचे देख के नात पढ़ता था, जिसकी वजह से मेरे गले पे काफ़ी प्रेशर आता था, मुझे मैं उस तरीके से गा नहीं पाता। तो मुझे खुद समझ नहीं आती थी कि कभी कभी मेरी आवाज़ अच्छी होती है, कभी कभी बुरी होती है, क्या वजह है। तो फिर ये मुझे काफ़ी टाइम लगा इस मिस्टेक को ढूंढने में कि कि मेरे जो पोस्चर है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। वो भी इंपॉर्टेंट है कि आप किस तरीके से ऊपर देख रहे हो या नीचे देख रहे हो, और ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि क्या आप बैठ के गा रहे हो या क्या आप खड़े होके गा रहे हो। जब आप वोकल्स गा रहे होते हो आपको एक ऐसा रिलैक्स पोस्चर ढूंढना होता है, एक ऐसा रिलैक्स पोस्चर जिसमें आपके कंधे थोड़े ढीले हों, ठीक है, कंधों पे प्रेशर नहीं आना चाहिए। फिर आपका जो है जो बॉडी है वो अप स्ट्रेट हो और आपके जो है गला वो सीधा हो, या फिर ऐसे पोस्चर में हो जिसके जिसके ऊपर आपके गले पे जोर ना आए और आप अपने वोकल्स फुल पोटेंशियल से गा सको। जो मैंने आपको सबसे पहली मिस्टेक बताई है, ये वाली मिस्टेक और उस मिस्टेक में जो है एक चीज़ कॉमन है, क्योंकि जब आपका पोस्चर ठीक नहीं होता, ठीक है, आप नीचे देख रहे हो या आप बैठे हुए हो, शोल्डर आपके काम नहीं है, तो आपके जो है आपके ब्रीथिंग में भी प्रॉब्लम आती है, ठीक है। जब आप पे ज़्यादा प्रेशर होगा, आपका पोस्चर सही नहीं होगा, तो आपकी ब्रीथिंग भी अबनॉर्मल होगी। जब आप खुल के बैठोगे और आपका पोस्चर भी ठीक होगा, इससे आपके वोकल्स बहुत ज़्यादा बेहतर हो जाएंगे। चौथी मिस्टेक वो है जो आप तब करते हो जब आपने singing शुरू कर दी होती है, ठीक है, और वो मिस्टेक है आपका पिच कंट्रोल। आपने अपनी ब्रीथिंग की प्रैक्टिस भी कर ली, अपना वार्म अप भी प्रॉपर कर लिया, अपना पोस्चर भी ठीक कर लिया, लेकिन जैसे ही आपने वोकल्स गाना शुरू किए, आपको अपनी पिच पे कंट्रोल नहीं है। काफ़ी सिंगर जो हैं अपनी पिच कंट्रोल को इग्नोर करते हैं। ये वो पिच नहीं है जो क्रिकेट वाली है, ये डिफरेंट पिच है। ये जब आप कोई अपने वोकल्स रिकॉर्ड करना शुरू कर देते हो गलत पिच में, तब आप उसको मेंटेन नहीं रख पाते। अक्सर आपने ये नोटिस किया होगा, जैसे ही आपने एक वोकल शुरू की, आप जैसे ही उसके हायर नोट्स पे आते हो, ठीक है, तो आपको जो है कंट्रोल नहीं रहता, आपकी आवाज़ फट जाती है, आपकी आवाज़ जो है बिल्कुल आउट ऑफ कंट्रोल हो जाती है। तो ये कंट्रोल सीखना ये भी काफ़ी प्रैक्टिस से आता है। पिच कंट्रोलिंग के लिए आपकी सबसे बेस्ट प्रैक्टिस यही हो सकती है कि आप जो है अपनी आवाज़ को बार बार सुनो, ठीक है। इसके लिए आपको अपनी आवाज़ को रिकॉर्ड करना होगा मुख्तलिफ पिचेज़ में, और उसमें आपको ख़ुद रिकॉर्डिंग करके अपनी आवाज़ सुननी होगी कि मुख्तलिफ पिचेज़ में आपकी आवाज़ कैसी है और मुख्तलिफ पिचेज़ कैसे होती हैं, ठीक है। जब आप ज़्यादा इसकी प्रैक्टिस करोगे आपको उसका जो है अंदाज़ा हो जाएगा कि मुख्तलिफ पिचेज़ किस तरीके से साउंड करती हैं और उसको आपकी जो अपने गले के लिए सबसे बेस्ट आवाज़ कौन सी है। पांचवी ऐसी मिस्टेक जिसकी तरफ हम बिल्कुल तवज्जो ही नहीं देते वो है आपकी क्लियर प्रोनाउंसिएशन, ठीक है। जब आप अपने जो जो लिरिक्स प्रोनाउंस कर रहे हो, ठीक है, इसका आप कहोगे इसका तो आवाज़ के साथ कोई ताल्लुक नहीं है, इसका ब्रीथिंग के साथ या प्रैक्टिस या टेक्निक्स के साथ कोई ताल्लुक नहीं है, लेकिन अगर आपकी प्रोनाउंसिएशन ठीक होगी, ठीक है, तो आपके वोकल्स बहुत अच्छे सुनाई देंगे। अब आप अगर गलत प्रोनाउंसिएशन में कोई कोई भी वोकल्स गा रहे हो, ठीक है, तो बेशक वो वोकल्स कितने भी अच्छे हो, प्रोनाउंसिएशन सही नहीं होगी तो आपका मैसेज, आपके जो जो आप डिलीवर कर सकते हो वो वैसे नहीं रहेगा। इसकी जो बेस्ट प्रैक्टिस मैं आपको बता सकता हूँ वो है आप हर एक लफ्ज़ को एग्जैजरेट करके पढ़ो, ठीक है। सिर्फ प्रैक्टिस के लिए आप जो भी वोकल्स आपके सामने लिरिक्स हैं उसको एग्जैजरेट करके ऐसे करो कि आप अपने लिप्स को एक्स्ट्रा हार्ड मूव करो। अभी singing के वक्त आप ऐसा ना करो, लेकिन प्रैक्टिस के वक्त आप हर एक लफ्ज़ को जो है एक्स्ट्रा हार्ड प्रोनाउंस करो। ऐसे करो जैसे आप किसी अगले बंदे को अपनी एक बात बताना चाह रहे हो और उसको आप चाहते हो कि वो बिल्कुल सही तरीके से हर एक लफ्ज़ आपका समझे क्लियरली, ठीक है। इस तरीके से जब आप प्रैक्टिस करोगे तो जब आप अपने वोकल्स गा रहे होगे आपकी प्रोनाउंसिएशन बेहतर होगी और इससे आपके वोकल्स पे बहुत बड़ा इफेक्ट आएगा और आपके जो फाइनल रिकॉर्डिंग अगर आप कर रहे हो या आपके फाइनल वोकल्स बहुत ही ज़्यादा बेहतर होंगे। ये पांचवी टिप उनके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जो किसी के सामने, लोगों के सामने गाना चाह रहे हैं, ठीक है। आप अपने लिए तो नहीं गाते, आप ज़्यादातर लोगों के लिए गाते हो, ठीक है। और अगर लोग आपके जो है आपके वोकल्स को समझ रहे हो, आपकी प्रोनाउंसिएशन को समझ रहे हो, क्योंकि आपकी प्रोनाउंसिएशन अगले के दिल पे लग सकती है, ठीक है, अगले के दिल पे जो आप उसकी फीलिंग्स को टच कर सकते हो, किस तरीके से आप अपने वर्ड्स को प्रोनाउंसिएट करते हो, ठीक है, अपने लिरिक्स को पढ़ते हो, तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और ये सारी चीज़ें जो मैंने आपको बताई हैं ये प्रैक्टिस से ही ठीक होंगी। अगर आप लोगों को फिर भी कोई क्वेश्चन है तो आप मुझसे कमेंट्स में पूछ सकते हैं। और बाकी अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो आप इस वीडियो को लाइक करें, इस चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक करें और फिर मिलेंगे अगली वीडियो में।